नौश्का दोस्तों मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं if we are with विकास तो टाटा पंच बुक करा लिया या बुक कराने जा रहे हैं तो चलो ठीक है जाकर करा लेना शोरूम में बुकिंग पर अगर मैं ये कहूं कि शोरूम जा ही रहे हो तो ये एक कार टाटा टिगोर ईवी जिसमें 26 किलोवाट की बैटरी है और साथ में एक फुल चार्ज में ये 306 किलोमेटर का रेंज देती है ये जो रेंज फिगर है वो ओफिशिल ए आर ए आई का ही है इसको भी जाके चेक आउट कर लेना अगर शोरूम जा ही रहे हो तो और सबसे इंपोर्टर राद अब ये कहूं कि तुम्हारी टाटा पंच मैं आल्मोस्ट फ्री में दिलवा दोंगा तो आप लोग कहोगे कि भाई चल मेरी बुकिंग करा फ्री में तो सच में आपकी टाटा पंच आल्मोस्ट फ्री हो जाएगी अगर ये वीडियो पूरा देखा क्योंकि इसमें मैं आपको facts and figure रखूंगा ना कि कहानी तो पूरा वीडियो देखना लास्ट तक फिर कमेंट में बताना और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करना पर वीडियो के लास्ट में ये सब करना उससे पहले नहीं और अगर टाटा पंच ही बुक करनी है और उसके बारे में सब डिटेल चाहिए तो उपर आई बटन में लिंक दे रहा हूं जाकर देख लेना तो चलो अब दोनों का यानि टाटा पंच और टाटा टीगोर ईवी का कल्कुलेशन करके बता देता हूं ये कल्कुलेशन मैं पांच साल की करूँगा क्योंकि हमारे जैसे और आपके जैसे अगर कार खरीदते हैं तो उसको पांच साल तो मिनमम चलाते ही हैं और अगर मेरे जैसा कोई हो तो कम से कम सात से आठ साल तो चलो शुरू करते हैं मैथामेटिक्स की क्लास तो फीचर की बात करें तो टाटा पंच और टाटा टीगोर ईवी में अल्मोस्ट एक ही फीचर है और सेफटी वाइस भी रेटिंग अच्छी है तो इसके बारे में मैं बात नहीं करूँगा सिर्फ बात करेंगे इसके एक शोरूम कॉस्टिंग और रनिंग कॉस्ट की तो भाई सबसे पहले टाटा पंच की कॉस्टिंग अभी आउट नहीं हुई है कोई नाइन नाइन लाक रुपीज कैंसल भाई कैंसल नहीं लेनी टाटा टिगोर टीवी टाटा पंच ही बेस्ट है पर भाई एक मेट रूको तो सही अभी मैजिक शुरू कहा हुआ है तो चलो शुरू करते हैं और यह जो कल्कुलेशन है वो अभी के करेंट प्राइस पर होगी ठीक है अभी के करेंट प्राइस पर तो चलो टाटा टिगोर की फुल चार्ज कॉस्ट और रनिंग कॉस्ट देखते हैं तो अगर इसको टाटा टिगोर एवी को फुल चार्ज करें fast charging mode पे तो electricity cost जो होती है per kilowatt वो है अभी के time पे 17 रुपए 26 kilowatt की battery है तो full charge होने पे इसको multiply करते है 17 into 26 यानि कि ये जो total होता है वो होता है 442 रुपए एक full charge पर चलती है 306 km पर इसको भी हम 300 km लेते हैं तो average cost per km इसमें आता है 1 रुपए 47 पैसे यानि की 1 रुपी 47 पैसे पर किलो मीटर ठीक है भाई टाटा टीग और ईवी की costing समझ गया है अब बात करते हैं टाटा पंच की पेट्रोल वर्जन है इस टाइम पेट्रोल on an average 100 रुपए मैं लेके चल रहा हूं कहीं पर 99 रुपए कुछ पैसे कहीं पे 103 ए 104 है तो इसको 100 रुपए मान लेते हैं तो इस टाइम 100 रुपए ले लेते हैं इसका average तो इसकी cost अभी के हिसाब से 100 रुपए पेट्रोल है एक लिटर का तो इसकी पर किलोमेटर की costing आती है पांच रुपए 56 पैसे पर किलोमेटर यानि की 5 रुपीज 56 पैसे पर किलोमेटर अब 10 हजार किलोमेटर के हिसाब से calculate करते है क्योंकि 10,000 किलोमेटर तक की आपको free service मिलती है Tata Tior EV में कितनी free service मिलेगी कितने किलोमेटर की battery की services क्या है यह आपको सारी description में मिलेगी पर मैं अभी इसके 10,000 किलोमेटर की calculation करता हूँ तो अगर अगर आप 10,000 किलोमेटर चलते हैं Tata Tior EV से तो आपकी इसकी running cost आती है 14,700 रुपई यानि कि 14,700 रुपई और यही अगर आप Tata PAN से चलेंगे 10,000 किलोमेटर तो आपकी costing आएगी 55,600 रुपई यानि कि 55,600 रुपई पहले 2-3 महीने में ही आपका फायदा हो गया 40,900 रुपई का यानि कि 40,900 रुपई तो इस हिसाब से अगर आप अपनी Tata Tigor EV 85,574 किलोमेटर चला लेते हो तो आपका जो cost difference था वहाँ पर 3,500,000 रुपई का जो Tata Tigor की costing थी 11,99,000 रुपई और Tata Punch की costing थी साड़े 8,000,000 रुपई जो साड़े 3,000,000 रुपई का difference था वह आपका 85,574 किलोमेटर चलने के बाद ही पूरा हो जाएगा तो आपकी लगभग लगभग एक से डेड़ साल में आपकी गाड़ी हो गई almost बराबर ठीक है यदि आप रोज office जाते हैं और आपकी driving आना जाना घर से घर से निकलना ऑफिस पहुचना ऑफिस से वापस घर आना लगभग देड़ सो किलोमेटर की होती है तो महीने का पचास हजार किलोमेटर चला ही लेंगे तो पचास हजार जैसे मैंने पहले बताया था कि इस साल की calculation कर रहे हैं तो उस हिसाब से 50,000 x 5 ठीक है, सिंपल फिगर है, 50,000 km आप हर साल चल रहे हैं, तो 50,000 x 5 हो गए आपके 2,500,000 km आप चलेंगे, तो अब इसकी costing जोड़ लेते हैं, ठीक है, तो पहले हमने मैंने आपको बता दिया, कि अगर आप approximately 85,000 km अगर आप चलते हो, तो आपने उसकी costing निकाल ली, जो आपने 3, तीन लाग रुपे एक्स्ट्रा दिये थे, उसकी costing बराबर हो जाएगी, ठीक है, तो ये 5 साल में आप 2,500,000 चलोगे, प्लस आपने इसकी costing निकाल ली, जो साड़े तीन लाग का difference था, 85,000 km आपने चला दी, तो बचता है 1,65,000, अब ये 1,65,000 आपको और चलना है 5 साल में, तो 1,65,000 km आप चलते हो, इलेक्ट्रिक से, जब आपकी costing almost बराबर है, ठीक है, तो आपकी इलेक्ट्रिक गाड़ी की costing आती है, 2,42,550 रुपे अगर आप 1,65,000 km चलते हो, और पेट्रोल से यही आप चलते हो, टाटा पंच से, तो आपकी costing आएगी 9,17,400 रुपे, यानी 9,17,400 रुपीज, तो difference कितना हुआ, 6,74,850 रुपीज, तो भाई, 6,74,805 रुपे की सीधी बचत आपकी 5 साल में, अगर आप टाटा टिगोर ईवी लेते हैं, और आप 5 साल टाटा टिगोर ईवी चलते हैं, और हम सब 5 साल नॉर्मल कार अपने पास रखते ही हैं, तो भाई, आपकी टाटा पंच आल्मोस्ट फ्री करा दी ना, 5 साल में पूरा पैसवा वापस, पहले 1.5 साल में उसकी जो डिफरेंस कोस्ट थी वो पूरी करी, उसके बाद अगले 3 साल में 6,74,000 रुपे की बचत भी हो गई, जो आप अगर इससे चलते हो, पेट्रोल से और इलेक्ट्रिक से, तो 6,64,000 की बचत हो गई, यानि की आल्मो नई तो आज कहीं IPOS officer होता, पर आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज एक लाइक तो बनता ही है और share भी, तो अब मेरा दिमाग पूरी तरह से घूम चुका है, इतनी calculation के साथ, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल की.